आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशी फल आप दोपां चतुर्थी दिति आरंब हो जाएगी नक्षटर अनुराधा रहेगा सुबह के साथ बचकर 21 मेर तक दोपां जेश्ठा नक्षटर आरंब हो जाएगा वरत्योहर में आज ऐसा कुछ नहीं है मित्रो अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जानना है एक-एक मोहरतो ग्राम जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आज के धर्म शिक्षा पंचांग का लिंक दिया हुआ है वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विस्तायर पुर्वक जान सकते हैं, एक-एक मुहुरतों वयाय में जान सकते हैं आज के संपूरून रासी फल का वीडियो अगर आपको पसंद आये तो इसे लाइक तो जोरू करें साथी कमेट बॉक्स में जै मातादी जोड लिखें मित्रों आज के बारा रासी के रासी फल की चर्चा करें इससे पहले आईए एक नजर आज के ग्रहों की स्थेदी पर नजर डालें क्योंकि पूरा रासी फल हमारा इसी पर निर्भर करता है तो इनी से भी ग्रहों का मिलाद लाहाल आज के रासी फल में आईए जानते हैं बात करेंगे पहली रासी मेश रासी की मेश रासी मेश रासी मेश रासी में जिसके फ्रसुप मेश रासी के जातकों के व्यक्तित में निखार आ सकता है आत्मिस्वास में बढ़ोतरी हो सकती है आज किन अपने व्यक्तित पर विशेश तोर पर ध्यान दें आज किन अपने गुस्से पर भी नियंतन रखें किसी से वाद व्याद में तो बिल्कुल भी ना परें परोशियों तो छोटे भाई बहनों से समंद मधूर रखने का प्रयास करें घर से जब भी बाहर निकलें अपने वाहन को नियंतन में चलाएं धीरे चलाएं आज लराई जगरे के साथ साथ दुरुघटना के भी योग बन रहे हैं तो आपको थोरा समल कर रहना होगा आज किन जब भी घर से बाहर निकलें तो वीडियो के अंत में बताएगा सुब खाद्य को खा कर ही निकलें ताकि घर से बाहर किसी प्रकार के दुरुघटना या लराई जगरे का सामना तो आपको बिल्कुल भी ना करना पड़े व्यापार और धन की बात करें तो आई की दिष्टी से आज किन आपके लिए सामाने रहने वाला है फिर भी अपने व्यापार पर ध्यान दें और फिजूल घर्ची से बिल्कुल बचें विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामानने से थोड़ा कम रहेगा विद्यार्थी अपने मन को भटकने से बचाएं आज आपका मन पेक्षाकरित ज़्यादा चंचल रह सकता है स्वास्त की बात करें स्वास्त से समंदित कुछ परेशानी आपको आ सकती है मानसीक तनाव रह सकता है किसी प्रकार की चिंता रह सकती है प्रेम समंद की बात के जीवन साथी साथ सामन जस्य बना के रखने का प्रयास करें जीवन साथी से मन मोटाओ होने की संभावना बन रही है तो आपको ही अच्छे समंद बना के रखने का प्रयास करना चाहिए आज की नगर दही खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग क्रीम कलर लखी नंबर रहने वाला तीन बात करगे वरिसरासी की वरिसरासी मचंद्रमा साथवे स्थान में विराजित हैं जिसके फरसू वरिसरासी वालों जातकों के लिए आज कर दिन प्रसंदता से भरा हुआ रहने वाला है आज दिन भर में कुछ अच्छे समाचार की प्राप्टी आपको हो सकती है परिवार्जनों और सगे समंधियों में आपस में प्रियम और सद्भाव बना रहेगा ओफिस में सहकरिमियों का सहयोग भी प्राप्त होगा तथा सरकारी कारियों सापको लाव भी मिलेगा आज किसी प्रियेजन से आपकी मुलाकात हो सकती है व्यापार और धन की बातकेट आज पार्टनर्शिक के माध्यम से व्यापार में लाभापको हो सकता है सुसराल के पक्से से भी कुछ धन की प्राप्ति हो सकती है भूमी, प्रोपटी और मकान के सुख में विर्धी भी हो सकती है आपके व्यक्ति का सुख में विर्धी होगी आपकी आई में बढ़ोतरी भी होगी और बचत भी आपके आज बरती भी नजर आ रही है विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थियों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है मेहनत करें उसका फल आपको जरूर बिलेगा स्वास्ति की बात के स्वास्ति के देश्टि से आज की आपके लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ति का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समन्ध की बात के आज दाम पत्ते जीवन की खुशियां बढ़ सकती है जीवन साथी के सहयोग से आपके काम बन सकते है प्रेम समन्धों के लिए आज के बहुती अच्छा रहने वाला है आज के जोओ ये जोओ से बनीवी चीज़ खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग औरेंज कलर लखी नमर नौ रहने वाला है बात करने मिथुन रासी की मिथुन रासी मचंद्रमा छठे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप मिथुन रासी वालों को आज संतान के तरब से थोड़ी चिंता रह सकती है अपने संतान का ध्यान रखें आपके अधिनस्त करमचारी और नोकरों का सहयोग आपको भरपूर मिलने वाला है हिम्मत और प्राक्राम आपका बना हुआ रहेगा व्यापारों धन की बात करें तो आज का दिन आपके लिए काफी उन्नती दाइग रहने वाला है आपकी उन्नती हो सकती है आएके नई स्रूद बनेंगे व्यापार में विल लाब होगा पैतिक संपत्ती का लाब आपको मिल सकता है डूबावा फसावा कोई धन भी प्राप्त हो सकता है छोटे भाई बानों से सहयोग तथा लाब आपको मिल सकता है विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाल है विद्यार्थियों की एक आगरता में कमी आ सकती है केरियर में संगर्स की योग बन रहे हैं लेकिन संगर्स के पच्चात सफलता मिलने की योग भी बन रहे हैं स्वास्त की बात करें स्वास्त की देश्ट्री से आज करें आपके लिए अच्छा रहने वाल है इससे आपके समन्द बहतर होंगे आज के इन चुकुंदर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग गुलाबी रंग लगी नमबर रहने वाला है साथ बात करेंगे अब करकरासी की करकरासी में चंद्रमा पांच में स्थान में विराजित हैं जिसके प्रसुप करकरासी वालों के लिए आज का दिन अध्यात्मिक देश्टी से बहुत ही बढ़िया रहने वाला है भगवान की पूजा पाठ में आपको सफलता मिलेगी भगवान का आसिरवाद भी आपको प्राप्त होगा अपने से बड़े और गुरुजोनों का आसिरवाद आपको प्राप्त होगा कहीं तीर थियात्रा पे जाने के योग भी बन सकते हैं साथी साथ अच्छे समाचार की प्राप्ते भी होगी अगर कहीं मेहमान मन कर जाते हैं तो आपका स्वागत बहुत अच्छे तरीके से किया जाएगा मेहमान नवाजी का पूरा आनन्द आप उठा पाएंगे मित्रों तथा बड़े भाई भानों के सहयोग से कैरियर में सफलता आपको मिल सकती है माता के स्वास्तिका भी आपको ध्यान आज रखना चाहिए व्यापार और धन की बात करें तो आपके भागे में वर्दी होगी आई के सुरूत बढ़ेंगे व्यापार में लाभ होगा बढ़े भाई भानों का सहयोग भी प्राप्त होगा विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज कर दिन उत्तम रहने वाल है सफलता की प्राप्ति होगी जो विद्यार्थी प्रत्योगता परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें सफलता मिल सकती है स्वास्ते की बात के स्वास्ते के द्रिष्ठी से आज के अपके लिए सामाने रहने वाला है लेकिन अपने माता के स्वास्ते का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समंध के बात के प्रेम समंधों के लिए आज के दिन सामानने रहने वाला है, जीवन साथ ही से हलकी नोग जोग हो सकती है, लेकिन बाद में सब कुछ सामानने भी हो जाएगा, आज के दिन पादाम खाएंगे तो आपके लिए सुप रहेगा, आपके लिए आज का सफटान कारप्टी नंबर रहने वाला नहीं बात करेंगे अब सिंगरासी की lothe अस्थान में विराजित हैं, जिसके फ्रसुप सिंगरासी वालों के लिए आज का दिन रुकेवे कारी को फसेवे कारी को बनाने वाला दिन है जितने भी आपके रुकेवे फसेवे बिगरेवे कारी हैं उन सब को खत्म करने की कोशिस करें आज उनको खत्म करने में आपको सफलता मिलेगी मान समान में भी बिर्दी होगी पिता का सहयोगी प्राप्त होगा आपकी कुंड़ली से आपके संतान को सफलता की प्राप्ती होगी और उनके काड़ी भी बनेंगे साथ ही अपने गुष्चे पर नियंतीन रखें परोस्यों से, मित्रों से, शग्य समंध्यों से संबंद मधूर बनाने की कोशिस करें उनसे लराई जगरे की योग बन है तो तो मेहीं रहेगा कि आप अपने आपपर ही नियंतन रखें आपको तो अपने फिजुल खर्चों पर नियंतर रखना ही चाहिए क्योंकि अभी आपकी कमाई भी नहीं है स्वास्ता की बात करें स्वास्ता के दिश्टी से आज के आपके लिए मध्यम रहने वाला है आज के दिन आपको किसी प्रकार की मानसिक परेशानी रह सकती है आज का सुबरंग लाल रंग लकी नमबर 9 रहने वाला है बात करेंगे कन्यारासि की कन्यारासि म्चद्रमा तीसे स्थान में विराजित है जिसके व्रसुप आज करें आपके लिए काफी बढ़िया रहने वाला है आज आपकी कई परकार के अच्छाओं की पूर्टी हो सकती है अपने से बड़े मतापिता या बड़े भाई बाहनों के किर्पाफ पराप्त होगी आपको मानसमान मिलेगा परतिष्ठा में विर्धी होगी ओफिस में सगे समंधी होगे मित्रों में आपका मान समान बढ़ेगा आज का दिन आपके लिए कुल मिलाकर सुब रहने वाला है बात करेंगे व्यापार और धनकी तो कन्याराशी के जातकों के लिए आज अचानक से धनलाप की योग बन रहे है मकान और घर बनने की योग भी बन रहे है व्यापार योग के लिए आज किन काफी लाबदाएक भी रहने वाला है आपके लिए आज अच्छे से योग भी बन रहे है अगर आजकेन कुछ नया कारी आरहम करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी लेकिन नया कारी आरहम करने से पहले वीडियो के अंत में जोड़ जाने आज का सुब समय के हैं जूब समय में ही नयाकारी आरम करें, ताकि आपको सफलता के प्राप्ति निश्चीत तोर पे हो, विध्यार्थी की बात के विध्यार्थिवों के लिए आज किन सामाने रहने वाल हैं, अपने पढ़ाई पर ध्यान दे, सफलता आपको इसी से मिलेगी, स्वास्ति की बात के स्वास्ते के देश्टी से आजके आपके लिए बढ़िया रहने वाल है आज आपका मन और सरी दोनों स्वास्त रहेगा प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आजके बढ़िया रहने वाल है रिस्तों में नई शुरुवात भी हो सकती है आजके दूद या दूद से बनी भी चीए खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग नीलारंग लकी नमर तीन धने वाला है। अनावस्य खर्च आपके हो सकते हैं जिसका पूरा प्रभाव आपके व्यापार पर पढ़ेगा। विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाल है। वहां स्वरस्थी का अस्मर्ण करें मेहनद करें। सफलत आपको जरूर मिलेगी। स्वास्त्य की बात के स्वास्त्य के दिष्टी से आज किन आपके लिए मध्यम रहने वाल है। गैस से समंद्धित समस्याओं का सामना आपको करना पर सकता है। तो अपने स्वास्त्य का ध्यान जओर रखें। प्रईम समंद्ध की बात के दो दामपत्य जीवन की खुशियां बढ़ सकती है। विवाह के लिए आपके प्रस्ताव आ सकते हैं। नए समंद्धों की सुरुवात भी हो सकती है। आज के निम्भू अपने खाद्य पदात्य में सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा। आपके लिए आज का सुबरंग फिरोजी रंग लखी नम्मर चार रहने वाला है। बात करेंगे विश्चीक रासी की विश्चीक रासी में चंदरमा प्रथा मस्थान में वी राजी थे जिसके फ्रसो विश्चीक रासी वालों के लिए आज के इन बहुत ही साकारतमक रहने वाला है। आज के अपने पराक्रम के बल पर और महत के बल पर अपनी आए में बढ़ोतरी होगी यात्रा के वियोग बन रहे हैं और यात्रा आपके सुब रहने वाली है व्यापार के लिए जीवन जीने के लिए आपको आज नए सही योगी भी मिल सकते हैं व्यापारो धन की बातकत व्यापारियों के लिए आजके क Bene काफी बढ़िया रहने वाल है आपके लिए आज अच्छE संयोग भी बन रहे है आजके कुछ न्याकारी अगर आरहम करेंगे तो इसमें आपको सफलता मिलेगी लेकिन नयाकारी आरम करने से पहले वीडियो के अंत में जोर जाने आज का सुब समय क्या है सुब समय में ही नयाकारी आरम करें विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज किन मध्यम रहने वाला है विद्यार्थियों को आज निंद्रा ज़्यादा आ सकती है तो अपनी निंद्रा पे नियंतन रखें अपना ध्यान अपने पढ़ाई पढ़ी लगावें स्वास्ता की बात करें स्वास्ता के देश्ट्री से आज किन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ते का ध्यान चूर रखें तले भुने और मरसारेदार खानों से दूर रहें प्रेम समंध की बात करें प्रेम समंधों के लिए आज किन उत्तम रहने वाला है आज नए समंधों की सुरुआत हो सकती है आज के दही खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग ओरेंज क्लर लखी नमर रहने वाला साथ बात कहेंगे धनु आसी की धनु आसीम चंदरमा 12 में इस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप धनुवासी वालों के लिए आज के इन उत्तम रहने वाल है तरह तरह के स्वाधिष्ट भोजन और मिठाईयां खाने की योग बन रहे हैं परिवार में तथारिष्टिदारों में आपसी सामन ज़से भी बना रहेगा व्यापार अधन की बात के बचत में विर्दी होगी व्यापार में लाव होगा बैंक बैलेंस और बचत आपकी आज भरती भी नज़रा रही है आज आपके लिए वस्तर आभुसन और रतने खहिदने की योग भी बन रहे हैं विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आजके मध्यम रहने वाला है, लक्ष को प्राप्त करने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत भी करना पर सकता है, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिलकुल न रखें, स्वास्त की बात के स्वास्त के दिश्टी से कुछ अन्बन होने की संभावना बन रही है तो आपसी सामन जस्य बना के रखें आज किन औरेंज याने की संत्रा खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रंग सभी परकार के चमकीले रंग लगी नमर 9 रहने वाला है बात करेंगे मकर रासी की मकर मकर रासीम चेंदरमा 11 वे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब मकर रासी वालों के केरियर के लिए आज किन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है आज आपको परिवार जनों का पूरा साथ मिलेगा खास करके छोटे भाईबानों से ऑफिस में भी सहकर्मियों का आप थोगा आपको आज किन आपके लिए यात्रा की योग बन रहे हैं और यात्रा आपकी सुब रहने वाली है पिता का भरपूर सहयोग भी मिल सकता है आपको व्यापार अधन की बात करें तो मकर रासी के जोया तक भौतिक सुख सुधाओं की चीजें बेशते हैं जैसे इलेक्ट्रोंस का कोई भी सामान, मुवाइल फोन, फ्रीज, कप्रे द्यादी उनके लिए आज किन बढ़िया रहने वाला है उनके व्यापार में विर्धी होगी कहीं अगर आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे जोर मांगें वहां से पैसे आपको मिल सकते हैं विद् प्रतिस्था में विर्धी होगी हर जेगा आपको मान समान मिलेगा भविस्य के लिए आपको इस आकारतमा के योजनाज बना सकते हैं दूसरे सब्दों में कहें तो आज का बनाया हुआ योजना आपको आने वाई दिनों में सफलता की प्राप्टिक करवा सकता है व्यापार औधन की बात के सभी प्रकार की भौतिक सुख्ष भी विधायें आपको मिलेंगी जैसे मकान, भूमी वाहन, माता के सुख में भी विर्धी होगी जो भी कारी आप अपने दैनिक जीवन में करते हैं उसमें आपकी रूची बनी रहेगी जिसके फलसरूप उस कारी में आपको सफलता भी मिलेगी आर्थिक दिष्टी से आज किन आपके लिए बढ़िया रहने वाल है व्यापार में लाब होने की योग भी बन रहे हैं विध्यार्थी की बात के दिविध्यार्थियों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाल है अपने लक्ष को सादने के लिए विशे सरनीती बनाई इससे आपको फायदा होगा स्वास्ते की बात करें स्वास्ते के देश्टी से आजकी आपके लिए बढ़िया रहने वाल है लेकिन आपकी मानसिक सांती आज ओश्थिर रह सकती है किसी प्रकार की चिंता आपको रह सकती है तो अपने स्वास्ते का ध्यान जरूर रखें प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज के इन सामानने रहने वाल है जीवन साथी से आपसी सामान जस्से बना के रखें आजकें ब्राउन राइस याने की पका चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग सुनरारंग लखी नमर रहने वाला है साथ बात केंगे मीन रासी की मीन रासीम चंद्रमा नौवे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब मीन रासी वालों के लिए आजकें बढ़िया रहने वाला है आध्यात्मिक सुख मिलेगा पूजा पाठ में धर्मिक कारियों में आपका मन लगेगा भगवान के किरपा अभिय करिमियों का सही प्राप्त होगा तो अपने व्यापार पर ध्यान दें विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आजकें उत्तम रहने वाला है मास स्वास्त्य की किरपा पर बनी रहेगी स्वास्त्य की बात के स्वास्त्य के दिश्ठी से आजकें आपके लिए की कोशिस करें इससे आपके समन्द बहतर होंगे आज किन सेफ घाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग पी लारंग लाकिन नमर रहने वाला है छे तो मित्रों यह तो आज के 12 राशी का रासी फल आइए अब जानते हैं आज का सुब समय आज का आज का असुब समय यानि की गुलिक काल दिन के एक बच का 26 मिर्स लेकर दिन के दो बच कर 49 मिर्ट तक रहने वाला है इस समय में कोई भी नया कारी करने से बिलकुल बचिए इसमें आपको और सफलताहत लग सकती है दिसासूल आज पूरु दिसा में किसी भी खास नहीं है क्योंकि आज सूमवार है लेकिन आज दरपन देखकर याताराम करेंगे तो आपके कारी बनेंगे तो मितुरू यह जो थाज का संपून रासी भल कल के संपून रासी भल करी जूरी रहे है धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहे है धर्मसिक्षा जे मात अदी